नमस्कार इंडिया, मैं हूं विनोद। आप देख रहे हैं technical Saini ji YouTube channel. ज्ञान बांटने से बढ़ता है और इस चैनल पर आपको हमेशा कुछ नया सीखने को मिलता है। जी हां, आज के इस वीडियो में मैं आपको AdSense account क्रिएट करना बताऊंगा, यानी नया ऐडसेंस अकाउंट कैसे बनाते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि AdSense account आखिर होता क्या है और क्या काम आता है। तो इसके लिए मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप किसी वेबसाइट पर या फिर यूट्यूब पर, फेसबुक पर कहीं से भी यूएस डॉलर में पेमेंट रिसीव करते हैं, यानी पैसा कमाते हैं गूगल से या google adsense से, तो आपकी जो पेमेंट होती है वो गूगल आपके ऐडसेंस अकाउंट में ट्रांसफर करता है, वहां पर जमा होता रहता है और उसके बाद में $100 या उससे अधिक होने पर प्रत्येक महीने आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर दिया जाता है। जो आपके देश की या आपके कंट्री की जो करेंसी होती है उसी करेंसी में आपको वो पैसा कन्वर्ट होके मिल जाता है। तो वो जो पेमेंट होता है, जो रुपये होते हैं जो आप गूगल के ऐडसेंस अकाउंट से कमाते हैं या फिर एड आपकी वेबसाइट पर या फिर यूट्यूब चैनल के आपके वीडियोज पर ऐड लगाकर, या फिर आपका ऐप है या फेसबुक पर आप ऐड लगाते हैं गूगल के, तो उनसे जो पेमेंट आप कमाते हैं, जो पैसा आपको गूगल देता है वो आपके ऐडसेंस अकाउंट में भेजता है। तो इसके लिए सबसे पहले आपके पास में एक ऐडसेंस अकाउंट होना बहुत जरूरी होता है। जब भी आप अपनी फेसबुक पर गूगल की कोई भी वेबसाइट आपके पास में है तो वेबसाइट पर या फिर आपके यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज कर सकते हैं, यानी कि उसमें ऐड लगा सकते हैं। इसके लिए आप अपना गूगल का एक ऐडसेंस अकाउंट बनाते हैं। तो सबसे पहले आसान तरीके से मैं यहां पर आपको ऐडसेंस अकाउंट बनाना सिखाऊंगा। एक शॉर्टकट तरीका है जिससे आप ऐडसेंस अकाउंट बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और ऐडसेंस अकाउंट बनाना सीखते हैं।
देखिए दोस्तों, अब हम मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं और मोबाइल से ही google adsense account बनाना सीखेंगे। मैं आपको बता दूं, आप लैपटॉप, कंप्यूटर या डेस्कटॉप पर भी अगर ऐडसेंस अकाउंट बना रहे हैं तो ठीक इसी प्रकार से जिस प्रकार मैं मोबाइल में करके दिखा रहा हूं उसमें भी कर सकते हैं, सेम प्रोसेसिंग रहेगी। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है या किसी भी ब्राउज़र जिसमें आप इंटरनेट चलाते हैं उसको ओपन कर लेंगे। गूगल का सर्च इंजन जैसे ही ओपन हो जाता है, यहाँ पर आपको लिखना है एडसेंस। ठीक है, जैसे ही एडसेंस लिखेंगे, ADSENSE, same spelling होनी चाहिए करेक्ट। ठीक है, तो यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आ जाएगा ऊपर ही ऊपर। देखिए मैं लिंक फिर से दिखा देता हूँ, ये ऑफिशियल लिंक रहेगा, Google AdSense earn money from website monetization. ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आएगा और यहाँ पर बाकायदा लिखा हुआ है साइन अप now, मतलब नया अकाउंट ओपन करें। तो इस पर साइन अप पर क्लिक कर देंगे। साइन अप पर क्लिक करते ही यहाँ पर आप पहुँच जाएंगे। आपके सामने नया ऑप्शन खुल रहा है और यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन है URL of your site, मतलब आपकी वेबसाइट का URL यहाँ पर डालना है दोस्तों। लेकिन अगर हो सकता है आपके पास वेबसाइट नहीं हो, आप YouTube channel के लिए AdSense account बनाना चाहते हो या फिर आप अन्य किसी ऐप के लिए AdSense account बनाना चाहते हो, अपनी फेसबुक के लिए बनाना चाहते हो, तो इसके लिए अलग अलग क्राइटेरिया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपका यूट्यूब चैनल है उसके लिए AdSense account बनाना चाहते हैं तो उस चैनल का URL आपको देना है, उसका लिंक यहाँ पर आपको पेस्ट करना है, कॉपी और पेस्ट यहाँ पर लिंक कर देंगे। देखिए मैं आपको बता दूं कि लेकिन वेबसाइट जो अगर यूट्यूब का अगर लिंक देंगे चैनल का, तो उस चैनल पर कम से कम 1000 सब्सक्राइबर होने चाहिए और आपका वीडियो जो है 4000 घंटे तक देखे हुए होने चाहिए, जब भी आपका जो है यहाँ से AdSense account बनेगा। अगर नहीं होंगी ये कंडीशन पूरी तो AdSense account नहीं बनेगा, एक नया ऑप्शन खुल जाएगा। मैं एक बार करके दिखाता हूँ आप। ठीक है, मैंने यहाँ पर मेरे YouTube channel का लिंक दे दिया है सीक्रेट फाइंडर का। हालांकि इसके अभी 4000 घंटे पूरे नहीं हुए, सब्सक्राइबर तो हो गए हैं, इसलिए ये यहाँ पर AdSense account नहीं बनेगा। यहाँ पर एक ईमेल आईडी आपको दे देनी है। आप अगर किसी वेबसाइट या फिर YouTube channel के लिए डाल रहे हैं तो वही ईमेल आईडी देनी है जिससे आपने चैनल बनाया हुआ है या फिर वेबसाइट बनाई हुई है। ठीक है, अब नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा तो इसमें यस पर क्लिक कर देना है और सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने नए ऑप्शन खुल जाएंगे। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कंटिन्यू इन यूट्यूब, मतलब अभी इस यूट्यूब की कंडीशन पूरी नहीं हुई है, मतलब 4000 घंटे का वॉच टाइम नहीं हुआ और 1000 सब्सक्राइबर नहीं है, इसलिए यहाँ पर देखिए नया ऑप्शन खुल जाएगा, AdSense account आपका नहीं बनेगा। देखिए इस तरीके से खुल गया है यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम बेसिक, मतलब इसी के बारे में हेल्प सेंटर खुल गया है और आपको हेल्प कर रहा है कि अभी तक आप एलिजिबल नहीं है एक नया AdSense account बनाने के लिए, तो इसके बारे में डिटेल से यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। इसलिए इस तरीके से आपको दिख रहा है, इसका मतलब आपका चैनल अभी मोनेटाइज के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं आप, कंडीशन पूरी नहीं हुई। लेकिन इसका शॉर्टकट तरीका मैं आपको समझाता हूँ। अगर आपका चैनल जो है पूरी कंडीशन नहीं हुई है AdSense के लिए, उसके 4000 घंटे भी नहीं हुए और 1000 सब्सक्राइबर नहीं है, फिर भी आप AdSense account बनाना ही चाहते हैं, तो सबसे शॉर्टकट तरीका मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों यहां पर क्या करना है आपको ये समझ लेना है। मान लो आपकी एक वेबसाइट भी है तो इस वेबसाइट का आपको यहाँ पर URL बना लेना है। URL बनाने का तरीका यहाँ पर लिखा गया है। मान लो आपने ऐसी वेबसाइट बना ली है www.example.com, तो आपका जो चैनल का नाम है वो आप लिख देंगे। देखिए इस तरीके से लिखना है, www WWW लिख देंगे। उसके बाद में आपके चैनल का नाम, मान लो मेरे चैनल का नाम है technical saini ji, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ Technical Saini Ji, ठीक है, और इसके बाद में .com। मैं ये मेरी वेबसाइट बनाना चाहता हूँ, तो इसलिए मान लो मैं गूगल एडसेंस को बता रहा हूँ कि ये मेरी वेबसाइट है और इसको मोनेटाइज करने के लिए मैं ये एडसेंस अकाउंट बना रहा हूँ, ठीक है। तो ये बन जाएगा इस तरीके से। आपका चैनल भी है, वेबसाइट नहीं भी है, आप भविष्य में बनाना चाहते हैं तो इस प्रकार से ये URL आप बना देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ईमेल आईडी देनी है। मैं एक डमी ईमेल आईडी यहाँ पर दे देता हूँ जो मैं कोई काम में नहीं लेता। ये ईमेल आईडी मैंने भर दी है। दोस्तों ईमेल आईडी भरते समय आप विशेष ध्यान रखेंगे, ये जीमेल पर ही आपकी ईमेल आईडी होनी चाहिए। याहू, रेडिफ आदि पर ईमेल आईडी होगी तो शायद आपका अकाउंट न भी बने या टाइम लग सकता है, क्योंकि ये जीमेल जो है गूगल का प्रोडक्ट है और एडसेंस भी गूगल का प्रोडक्ट है, ठीक है। इसलिए गूगल की तरफ से इसको जल्दी वेरीफाई हो जाती है। तो जीमेल पर ही आपकी ईमेल आईडी जो बनी हुई है, या फिर जिस ईमेल आईडी से आपका यूट्यूब चैनल है, वेबसाइट है, उसी ईमेल आईडी को यहाँ पर भर दें, ताकि उसी से आपका ऐडसेंस अकाउंट भी बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर इस पर नीचे ऑप्शन है यस, इस पर आप क्लिक कर देंगे, ठीक है। गेट हेल्प एडसेंस जो भी इन्फो है ये भी मिलती रहेगी। अब देखिए ये हाईलाइट हो गया है तो इस पर क्लिक कर देंगे सेव एंड कंटिन्यू। और यहाँ पर देखिए ये लिखा आ गया next you will sign in your Google AdSense account, continue to set up AdSense. तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। सेव एंड कंटिन्यू पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये देखिए नए ऑप्शन खुल जाते हैं और आपकी ईमेल आईडी पूछी जा रही है। ईमेल आईडी वही है जिसको नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको पासवर्ड लगाने के लिए बोला जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी के पासवर्ड लगा देने हैं। ये देखिए मैंने ईमेल आईडी के पासवर्ड लगा दिए हैं और इस तरीके से ये देखिए मेरे सामने ऑप्शन आ गया है और यहाँ पर लिखा हुआ है you are indicated that you will receive occasional AdSense performance suggestion, ठीक है, चेंज इन्फो। अब यहाँ पर नीचे जो डिटेल्स है इसको सही करनी है, तो डिटेल्स देखिए सेलेक्ट your country करनी है तो इस पर क्लिक करना है। जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा कंट्री को सेलेक्ट कर लूँगा, जिस भी कंट्री से आप बिलोंग करते हैं, जैसे इंडिया से अपन हैं तो इंडिया यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। ये देखिए इंडिया पर क्लिक कर दिया। अब नीचे चलेंगे, नीचे जैसे ही चलेंगे इसकी टर्म्स कंडीशन आ गई, इनको आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हैं, लेकिन हमारे सामने देखिए नया ऑप्शन खुल गया है yes I have read and accept, इस पर क्लिक कर देंगे। इस कॉलम में जैसे ही क्लिक करेंगे क्रिएट अकाउंट ऑप्शन हो गया हाईलाइट, इस पर हम क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करते ही हमारे सामने हमारा ऐडसेंस अकाउंट बन जाता है। देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पर ऐडसेंस अकाउंट आपका बन जाता है और ये बोला जा रहा है देखिए ad made easy get started. तो गेट स्टार्टेड पर हम क्लिक करते हैं और इस तरीके से हम देखते हैं हमारा गूगल एडसेंस अकाउंट किस तरीके से बनता है। ये गूगल एडसेंस अकाउंट के लिए पहले एड्रेस हमें भरना पड़ता है। इंडिविजुअल है या बिजनेस है तो इसको इंडिविजुअल ही आपको रखना है। दोस्तों पूरी डिटेल्स आपको फिल करनी है, अभी तक पूरा अकाउंट आपका बना नहीं है, इसलिए आपको यहाँ पर एड्रेस डाल देना है। आपका एड्रेस वही डालना है जो आपके डॉक्यूमेंट में है, आधार कार्ड या अन्य जो भी आईडी है उसमें जो एड्रेस है वो आपको सेम भर देना है। यहाँ पर आपको नेम भर देना है, नेम वही भरना है जो आपके बैंक डिटेल में होगा। दोस्तों मैं ये ट्रायल के लिए, डमी ट्रायल के लिए बना रहा हूँ, इसलिए मैं जो भी मेरी इच्छा है वो भर देता हूँ, विक्की, ठीक है। और मैं यहाँ पर विक्की जो भी आगे आपका लास्ट नाम है वो भी आप भर सकते हैं, ठीक है। मैं विक्की रहने देता हूँ, विक्की सैनी नहीं लगाता यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि डॉक्यूमेंट में जो होगा वो आपको लिखना है। कैपिटल में है कैपिटल में, स्मॉल में है स्मॉल में, सेम वैसा का वैसा है। अब लाइन जो एड्रेस है, विशेष रूप से एड्रेस भरते समय आप ध्यान रखें, आपके जो भी अकाउंट जिसमें आपकी जो एड्रेस प्रूफ जो डॉक्यूमेंट है उसमें है वही आपको भरना है। तो मैं यहाँ पर एड्रेस भरकर क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पर पूरा एड्रेस भर दिया है। आपको पिन कोड भी भर देने हैं और आपका जो सिटी नेम भर देना है। यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर भी आप भरना चाहो तो भर देने चाहिए, ठीक है। ऑप्शनल है हालांकि, लेकिन ये मोबाइल नंबर आपको भर देने चाहिए, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पर सबमिट कर देना, ठीक है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे, मेरा ये डेमो है, ट्रायल एक तरीके से मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ, इसलिए मैं मोबाइल नंबर खाली छोड़ रहा हूँ। हालाँकि मोबाइल नंबर यहाँ पर भरना ही पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि वेरीफाई करेगा ये, इसलिए मोबाइल नंबर यहाँ पर भरना ज़रूरी है। तो मैं एक बार मोबाइल नंबर यहाँ पर भर देता हूँ। मोबाइल नंबर भरने से पहले विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, आपकी कंट्री के कोड ज़रूर भरने हैं। देखिए इंडिया के हैं तो +91, ठीक है, 91 जो है ये भर देने हैं। उसके बाद में आपके मोबाइल नंबर लगाने हैं। अन्य कोई कंट्री है तो आपका कंट्री कोड, उसके बाद में आपके मोबाइल नंबर भरने हैं। और उसके बाद में एक टेक्स्ट मैसेज भेजना चाहते हैं या फिर वॉइस कॉल करना चाहते हैं, तो मैं टेक्स्ट मैसेज से वेरीफाई करना चाहता हूं, इसलिए टेक्स्ट मैसेज पर क्लिक कर दूंगा। और यहाँ पर लिखा हुआ है गेट वेरिफिकेशन कोड, इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही गेट वेरिफिकेशन कोड पर क्लिक किया तो एक मैसेज चला जाएगा इस नंबर पर। ये देखिए मेरे पास वेरिफिकेशन कोड आ चुका है। 6 अंक का जो वेरिफिकेशन कोड है वो यहाँ पर डाल देंगे। यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर वेरिफिकेशन कोड मैंने डाल दिया है। जैसे ही वेरिफिकेशन कोड डालेंगे उसके बाद में सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं हमारा जो है ऐडसेंस अकाउंट वेरीफाई हो जाता है। वेरीफाई होने के बाद यहाँ से ऐडसेंस अकाउंट बन जाता है। आप देख सकते हैं ऐडसेंस अकाउंट डन हो चुका है। उसके बाद में आप अपना ऐडसेंस अकाउंट खोलकर कभी भी देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर ओपन करके दिखा देता हूँ। अब देखिए ऐडसेंस अकाउंट वो बनने के बाद वहाँ से लॉग आउट कर देंगे। लॉग आउट करने के बाद में ऐसे ही google adsense फिर से जो है सर्च, जो क्रोम ब्राउज़र है उसकी गूगल के सर्च इंजन में हम लिखेंगे एडसेंस, तो यहाँ पर हम पहुँच जाते हैं। लेकिन यहाँ पर क्लिक न करके अपने को यहाँ पर क्लिक करना है। देखिए ये राइट साइड में 3 जो लाइन दिख रही है इन पर आपको क्लिक करना है। इन पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने ऑप्शन आएगा साइन इन, इन पर क्लिक करना है। साइन इन पर जैसे ही, साइन अप पर नहीं करना, ऊपर वाले पे करना है साइन इन पर। जैसे ही साइन इन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ईमेल आईडी सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा या फिर ईमेल आईडी के लिए बोला जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है जिससे आपका जो है आपने ऐडसेंस अकाउंट बनाया था।
ईमेल आईडी सेलेक्ट करके आपको यहाँ पर पासवर्ड लगा देने हैं। जैसे ही आप पासवर्ड लगाएंगे जिस ईमेल आईडी से आपने ऐडसेंस अकाउंट बनाया था उसके बाद में देखिए आपका ऐडसेंस अकाउंट यहाँ पर ओपन हो जाता है। और जिस तरीके से ओपन होगा देखिए यहाँ पर पूरी प्रोसेस आप देख सकते हैं, ये ऐडसेंस अकाउंट आपका आ चुका है।